हेलो दोस्तों, welcome to my new vlog. दोस्तों my first vlog के चक्कर में आप लोगों की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि रात दिन आप उसमें लगे हुए हो कि my first vlog को वायरल करना है, कैसे भी करके वायरल करना है। पिछली बार भी कुछ लोगों ने दो से ढाई महीने my first vlog को वायरल करने के चक्कर में बर्बाद कर दिए और अभी भी my first vlog के चक्कर में दो से ढाई महीने लोगों ने बर्बाद कर दिए, लेकिन फिर भी my first vlog viral नहीं होता है। वो इसीलिए नहीं होता है कि यूपीएससी और नीट की एग्जाम से भी टफ हो चुका है my first vlog को वायरल करना, समझ रहे हो बात को। पिछली बार भी आपने देखा होगा सौ में से पाँच लोगों का ही वायरल हुआ है, समझ लो उस बात को। और इस बार भी सौ में से दो लोगों का, पाँच लोगों का ही वायरल हुआ है। बाकी तो सब फालतू में मेहनत कर रहे हैं, रात दिन अपना बिगाड़ रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। इसके बजाय आप मेहनत करें, अपने कंटेंट पे ध्यान दें, अपने चैनल पर ध्यान दें कि उसे कैसे ग्रो करना है। जितना रात दिन आप उसके बारे में सोचते हो ना my first vlog को वायरल करने में, इतना टाइम इतना सोचो कि मुझे मेरे चैनल को कैसे ग्रो करना है, कैसे मैं लोगों से हट के करूँ, कैसे अलग करूँ जो मेरा चैनल ग्रो हो। क्या विजय रिया vlog, क्या my first vlog डाला था उसने? नहीं डाला था ना, फिर भी ग्रो हुआ ना, तो उसका कंटेंट में दम था। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मैं आपको बता सकता हूं कि वो बिना my first vlog डाले ग्रो कर चुके हैं। आप इसमें समय मत बिगाड़िए, समझ रहे हो बात को। ये my first vlog का ट्रेंड यूट्यूब नहीं लेके आए, ये आप ही लोग लेके आए हो। आप ही देखते हो my first vlog को, आपको किसी का वीडियो अच्छा लगा तो आप उसके my first vlog को देखते हो और समझते हो वो वायरल हो गया। वो वायरल अपने आप नहीं होता है, आप लोग देखते हो तब होता है, समझ रहे हो बात को। दोस्तों मेरे कहने का मतलब इतना ही है कि आप अपने चैनल पर ध्यान दो और अपने चैनल को ग्रो करो। मैंने अभी हाल ही में कम्युनिटी पोस्ट करने की सोचा कि मैं आप लोगों की कैसे न कैसे मदद कर सकूं, तो उसमें भी आप लोगों ने एक दूसरे का वीडियो देखा भी नहीं। मैंने इतने सारे वीडियो कम्युनिटी में पोस्ट कर दिए, कोई एक दूसरे का देखता नहीं है, ठीक है। तो मुझे लगा कि हाँ वाकई में इस चीज़ से कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला, तो मैं सोच रहा हूँ कुछ आगे आपके लिए ऐसा करूँ कि वाकई में आपको रिजल्ट मिले, आपको वाकई में फ़ायदा मिले। उसके लिए मुझे कुछ हटके करना होगा। मैं उसी के बारे में सोच रहा हूँ, उसके बारे में सोचूंगा कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ जिससे आपको फ़ायदा मिले। मैं चाहता हूँ कि आपको 100 से 200 500 सब्सक्राइबर या आपको 100 से 200 500 लोग देखने वाले मिल जाए ना, तो आप अपने चैनल पर अच्छे से काम कर पाओगे। क्योंकि मैं जानता हूँ अगर आप वीडियो बना रहे हो, उतनी मेहनत कर रहे हो, अगर कोई देखने वाला नहीं हो तो मज़ा नहीं आता है, ठीक है, मज़ा नहीं आता है। मेरा ऐसा है कि जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था तब मैंने सोचा था कि 100 से 200 सब्सक्राइबर, 300 सब्सक्राइबर तक मैं पहुंच जाऊंगा ना, तो मैं अपने चैनल पर पूरा ध्यान दूंगा और दिल से भले 100 लोग देखो, 50 लोग देखो, लेकिन मैं अच्छे दिल से वीडियो बनाऊंगा। जब मैंने 300 सब्सक्राइबर पूरे किए तो मैं बहुत खुश था और मैं वीडियो डालता गया, डालता गया। लेकिन आज अपने आप ही एक वीडियो वायरल हो गया, दो वीडियो वायरल हो गया। ऐसे वीडियो बहुत सारे आपके भी अचानक कभी ना कभी वायरल हो जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। और 1000 सब्सक्राइबर तक मैं पहुंच गया हूं छः महीने के अंदर अंदर, तो आप भी आसानी से पहुंच जाओगे। छः क्या, आप दो महीने में पहुंच जाओगे अगर आप आपके कंटेंट पे ध्यान दोगे तो। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब इतना ही था और मैं आपके लिए कुछ ना कुछ ऐसा सोचूंगा जिससे आपको फ़ायदा मिल सके। तो दोस्तों I hope आपको मेरी ये बात समझ में आई होगी। तो दोस्तों अपनी ज़िंदगी बर्बाद मत करो my first vlog के चक्कर में, आप सीधा रास्ता ही अपनाओ जिससे आपको मंजिल मिल सके। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much मेरा वीडियो देखने के लिए।